कितनी बड़ी जीत मिलने जा रही है इसका पता यहां इंडी गड़बंदन के एक बड़े नेता की बातों से भी पता चलता है वो जानते हैं कि इंडी गड़बंदन का जो मुख्य दल है कॉंग्रेस वो कॉंग्रेस इतनी बूरी तरह हार रही है कि उनके लिए मान्यव विपक्ष बनना भी मुश्किल है और इसलिए इसलिए यहां के जो नेता है इंडी अलाइंस के यहां मतलब नासिक के नहीं महराष्ट के उन्होंने सभी छोटे छोटे डल जो है इन डलों को यह सुजाव दिया है कि चुनाव समाप्त होने के बाद इन सभी छोटी पार्टियोंने कॉंग्रेस में मर्जर कर देना चाहिए यह अपनी अपने शटर बंद कर देने चाहिए क्योंकि उनको लगता है कि अगर यह सभी दुकाने उस दुकान में मिल जाएगी तो शायद शायद इतना नंबर हो जाए ताकि वो मान्य विपक्ष बन जाए यह हाल है इनका साथियों यह नकली शिवसेना नकली राष्टवाजी पार्टी इसका कॉंग्रियस में बिले होना पक्का है और जब यह नकली शिवसेना का कॉंग्रियस में बिले हो जाएगा मुझे सबसे जादा याद बाड़ा साथ ठाकरे के आएगी क्योंकि बाड़ा साथ जी कहते थे जिस दिन लगा कि शिवसेना कॉंग्रियस बन गई है उस दिन शिवसेना आप समाप्त कर दूँगा मतलब अम नकली शिवसेना का अता पता भी रहने वाला नहीं है और मुझे लगता है ये जो विनास हो रहा है ये बाड़ा साथ को सबसे जादा दूखी करता होगा